આગામી ત્રણ દિવસ સુધી ભારે વરસાદની આગાહી કરવામાં આવી છે. સૌરાષ્ટ્રમાં ત્રણ દિવસ માટે ભારે વરસાદ થઈ શકે છે. આજે અને કાલે અતિભારે વરસાદની આગાહી કરવામાં આવી છે. દક્ષિણ ગુજરાત માટે પણ અતિ ભારે વરસાદ થઈ શકે છે. પંદર જુલાઈ બાદ વરસાદનું જોર ઘટશે. અમદાવાદમાં મધ્યમથી ભારે વરસાદની આગાહી અને આજે અને આવતીકાલે વરસાદ થઈ શકે છે.
पूरे गुजरात में अगले दो दिन के लिए, दो से तीन दिन के लिए पूरे गुजरात में बारिश रहेगा, लाइट टू मॉडरेट रेन रहेगा। लेकिन गुजरात रीजन में heavy to very heavy, even extremely heavy rainfall isolated places में होने का संभावना है अगले दो दिन, आज और कल। और सौराष्ट्र कच्छ में आज, कल, परसों यानी बारह, तेरह, चौदह तारीख को heavy to very heavy, even extremely heavy rain होने का संभावना है। और गुजरात रीजन में डे फोर यानी फिफ्टींथ को रेनफॉल एक्टिविटी कम होने का संभावना है, आइसोलेटेड हेवी में रेन मिल सकता है। और सौराष्ट्र कच्छ के लिए भी heavy to very heavy rain isolated places में मिल सकता है डे फोर यानी फिफ्टीन तारीख को। और ज़्यादा रेन होने का संभावना नहीं, रेनफॉल अमाउंट कम हो जाएगा। पंद्रह का बाद रेनफॉल जो ना जो स्पेशल डिस्ट्रीब्यूशन है, इंटेंसिटी डिस्ट्रीब्यूशन दोनों घटेंगे, रेनफॉल एक्टिविटी घटने का संभावना। अहमदाबाद में आज और कल साउथ अहमदाबाद में स्पेशली हेवी रेन होने का संभावना है। इवन एंटायर अहमदाबाद में मॉडरेट टू हेवी रेन हो सकता है। अभी जो सौराष्ट्र कच्छ में देखा जाए तो कच्छ, देवभूमि द्वारका, जामनगर, मोरबी में एक्सट्रीमली हेवी रेन हो सकता है आज। और गुजरात रीजन में, साउथ गुजरात रीजन में तो हो रहा है और होने का संभावना है। और और भी रेनफॉल एक्टिविटी थोड़ा सा बढ़ेगा, जिससे दाहोद, पंचमहल, आणंद, खेड़ा में भी heavy to very heavy rain हो सकता है। और दूसरी जगह में हार्डली आइसोलेटेड हेवी होने का संभावना है। मोस्टली जो नॉर्थ गुजरात, जो बनासकांठा, साबरकांठा, पाटन, गांधीनगर, महसाना, ये सारे जगह में हार्डली हेवी हो जाएगा तो हो जाएगा, लेकिन ज़्यादा रेन होने का संभावना नहीं है।
मैडम जी,
अभी जो हमारा गुजरात का ऊपर जो शियर जोन पड़ा है, शियर जोन के कारण से और लो प्रेशर हमारा बे ऑफ बंगाल और एडजॉइनिंग गुजरात कोस्ट में है, उसके दो कारण की वजह से गुजरात में बारिश हो रही है। अभी ओवरऑल गुजरात में बहुत बारिश हो गया है, अभी एक्सेस में जा रहा है। गुजरात में आ, पूरा Gujarat state as a whole sixty five percent excess rainfall हुआ है। सौराष्ट्र कच्छ में चौरानवे परसेंट एक्सेस रेन हुआ है और गुजरात रीजन में चौवालीस परसेंट एक्सेस रेन हुआ है। Almost all the district.
અને હવે આપને બતાવીએ તારાજીનો ગ્રાઉન્ડ ઝીરો રિપોર્ટ.